Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। आज ये आप लोगों की कलेक्टिव रीडिंग है और आज हम रीडिंग करेंगे third party situation पर। You versus third party, आपके पर्सन आपको लेकर क्या फील करते हैं और third party को लेकर क्या फील करते हैं और वो क्या एक्शन लेंगे आपके लिए, क्या वो third party में ही रहना पसंद करेंगे या वो आपको चूज़ करेंगे, ये हम जानने की कोशिश करेंगे। तो अगर आप लोग third party situation में इन्वॉल्व हैं और आप ये जानना चाह रहे हैं कि आपके पर्सन किसको चूज़ करेंगे, तो ये रीडिंग बिल्कुल आपके लिए है। अगर आप अपने हस्बैंड के लिए देखना चाह रहे हैं, अपनी वाइफ के लिए देखना चाह रहे हैं, अपने करंट पार्टनर के लिए देखना चाह रहे हैं, आप सब लोगों के लिए ये रीडिंग बिल्कुल ओपन है। आप इसको मेल के लिए देख सकते हैं, फीमेल के लिए देख सकते हैं और सेम जेंडर के लिए भी। लेकिन ये रीडिंग जो है ये आज सिर्फ उन लोगों के लिए है जिनको ऑलरेडी पता है कि वो third party situation में हैं। जो लोग third party में नहीं हैं, ये वीडियो उनके लिए नहीं होगा। तो शुरुआत से पहले मैं हमेशा आप लोगों से ये कहती हूँ कि कार्ड्स सिर्फ पॉसिबिलिटी बताते हैं, आपकी फाइनल Destination सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है। सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है कि फाइनली आपकी लाइफ में क्या होना है। इसलिए आप लोगों ने अपने दिल और दिमाग को ओपन रख कर इस रीडिंग को देखना है। इसके अलावा मेरे जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं, thank you so much आप लोगों के प्यार और सपोर्ट के लिए। I truly deeply appreciate each one of you and I love you all. अगर आप नए हैं मेरे चैनल पर तो आपने भी इसको सब्सक्राइब करना नहीं भूलना। पसंद आए तो लाइक भी कर दीजिएगा और share भी कर दीजिएगा। इसके अलावा मैं Personal Readings बिल्कुल भी नहीं करती हूँ। बहुत से लोग ये कहते हैं कि आप पिक ए कार्ड किया करें सिर्फ, और बहुत से लोग ये कहते हैं कि आप सिर्फ कलेक्टिव किया करें। तो मेरी पूरी कोशिश होती है कि मैं बैलेंस करके चलूँ, क्योंकि आप सब लोगों का जो फीडबैक है वो मेरे लिए इम्पॉर्टेंट है। ऐसा नहीं है कि मैं सिर्फ कलेक्टिव करूँ या सिर्फ पिक ए कार्ड करूँ। तो मेरी पूरी कोशिश होती है कि आप लोगों के लिए बैलेंस तरीके से चलूँ जो आप सब लोगों को पसंद आए। तो समटाइम्स मैं पिक ए कार्ड कर लेती हूँ और समटाइम्स कलेक्टिव हो जाती हैं। तो ये थोड़ा सा आप लोगों ने मुझे अंडरस्टैंड करना है। I know आप लोग ऑलरेडी बहुत ज़्यादा करते हैं, thank you so much. तो सबसे पहले हम ये देखेंगे कि आपके पर्सन third party के साथ खुश हैं या नहीं, क्या फील कर रहे हैं वो third party के साथ। सबसे पहले हम कार्ड्स को शफल कर लेंगे और आप देखिए कि यहाँ पर डेविल है, तो I feel के बड़ा बाउंड फील कर रहे हैं आपके पर्सन। देखेंगे अभी हम रीडिंग में टॉक्सिसिटी हो सकता है कि इन्वॉल्व है यहाँ पर। ऑलराइट, स्पिरिट हमें डिवाइन मैसेज दीजिएगा, डिवाइनली गाइड कीजिएगा। मेरे व्यूअर के पर्सन third party को लेकर क्या फील करते हैं, उनकी क्या एनर्जी है, क्या वो third party के साथ खुश हैं, यहाँ पर क्या सिचुएशन है, हमारे लिए क्लियर कीजिएगा, डिवाइन मैसेज दीजिएगा।
डिवाइन मैसेज दीजिएगा third party को लेकर वो क्या फील कर रहे हैं। Okay, we have eight of wands, we have nine of cups, we have five of wands, three more cards spirit. Third party को लेकर वो क्या फील कर रहे हैं third party को लेकर। Alright, we have page of pentacles, ये बहुत सारे आ गए तो ये हम रख लेंगे। We have three of cups and we have three of pentacles. तो थ्री यहाँ पर ट्वाइस आ गया। एट किसी के लिए सिग्निफिकेंट हो सकता है, फाइव हो सकता है। यहाँ पर Taurus, Virgo, Capricorn, Aries, Leo, Sagittarius, Pisces, Cancer, Scorpio हैं। लेकिन रिगार्डलेस ऑफ स्टार साइंस अगर एनर्जी आपसे मैच होगी तो बिल्कुल आपकी रीडिंग है। कार्ड एक नीचे गिर गया, प्लीज़ बेयर विद मी। अब कुछ कार्ड्स हम आपके लिए लेंगे, वो आपके लिए क्या फील करते हैं। ओके, तो third party के साथ उनका रिलेशनशिप फॉरवर्ड जा रहा है। I feel के बड़ा पैशन है यहाँ पर, बड़ी हैप्पीनेस है, आ, बहुत ज़्यादा यहाँ पर हैप्पीनेस मुझे नज़र आ रही है। और कार्ड्स आप लोगों के सामने हैं। आपके पर्सन third party के साथ आ, कुछ सीरियस चाहते हैं, लेकिन I feel कि ये बहुत लॉन्ग टर्म के लिए नहीं है। इस वक्त इस प्रेजेंट टाइम में जो एनर्जी मुझे नज़र आ रही है मैं वो आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। I feel कि ये जो कुछ भी है ये बहुत टेम्परेरी है। जिस भी सिचुएशन में आपके पर्सन इस वक्त हैं, जिस भी दूसरे इंसान के साथ third party में हैं, उनके साथ पैशन बहुत ज़्यादा है, लेकिन आ, बहुत छोटा है। सब कुछ बहुत छोटे लेवल से शुरू हो रहा है और बहुत ज़्यादा सीरियस नहीं है। कुछ लोगों के लिए I feel कि third party कम्प्लीटली इन्वॉल्व यहाँ पर नहीं है, सिर्फ आपके जो पार्टनर हैं वो थोड़ा सा उनके साथ सेलिब्रेट कर रहे हैं, थोड़ा सा टाइम स्पेंड कर रहे हैं और यहाँ पर सिर्फ फ्रेंडशिप है। <clears throat> I am sorry. तो जो यहाँ पर मुझे इन कार्ड्स में नज़र आ रहा है मैं वो आपके साथ शेयर करूँगी। यहाँ पर I feel कि कोई बहुत लविंग कनेक्शन नहीं है। अगर यहाँ पर कोई कनेक्शन है तो वो पैशन बेस्ड हो सकता है, आ, वो वर्क प्लेस पर इनकी हो सकता है और वो बहुत शॉर्ट टर्म चलेगा I feel.
कुछ गिफ्ट्स भी एक दूसरे को ये लोग दे रहे हैं। आई फील आपके पर्सन काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड फील कर रहे हैं और फॉरवर्ड जाना चाह रहे हैं बड़ी जल्दी से, आ, लेकिन ये बहुत इमेच्योर एनर्जी है जो मुझे यहाँ पर नज़र आ रही है, क्योंकि यहाँ पर बहुत सीरियसनेस नज़र नहीं आ रही है। यहाँ पर फ़न टाइम्स नज़र आ रहे हैं, इंजॉयमेंट नज़र आ रही है, कुछ सीरियस नज़र नहीं आ रहा है। I feel कि आपके पर्सन के दिल में इस सारी सिचुएशन को लेकर बहुत ज़्यादा लव नहीं है, बल्कि पैशन है, ड्रिवन किस्म की एनर्जी मुझे नज़र आ रही है और ये बहुत टेम्परेरी एनर्जी है। एनर्जीज़ तो वैसे हर लम्हे चेंज होती रहती हैं, बट इस प्रेजेंट टाइम में जो मुझे नज़र आ रहा है वो यही है कि ये बहुत टेम्परेरी रिलेशनशिप है, third party है जो उनकी ज़िंदगी से बहुत जल्दी निकल जाएगी, क्योंकि दे फील के जो उन्होंने स्पार्क, जो पैशन और जो हैप्पीनेस, जो सेलिब्रेशन शुरुआत में फ़ील की, अब वो थोड़ी थोड़ी कम होना शुरू हो गई है, क्योंकि जिस तरह से ये लोग कोलैबोरेशन में आए, एक दूसरे का साथ पाया, एक दूसरे की कंपनी में रहे, उन्हें फ़ील हुआ कि it's not for them. I feel कि जितने क्विकली ये चीज़ें स्टार्ट हुई थी उतनी क्विकली ये चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी। यहाँ पर प्रॉब्लम्स शुरू हो गए हैं, फ़ाइट्स शुरू हो चुकी हैं और दोनों जानिब से लोगों को पता चल चुका है कि it's not something serious I feel, और बहुत इमेच्योर एनर्जी है। आ, कुछ लोगों के लिए तो मुझे यहाँ तक भी नज़र आ रहा है कि आपके पर्सन और वो third party दोनों ही के दरमियान ये एग्रीमेंट था कि कुछ यहाँ पर सीरियस नहीं होगा, सिर्फ लाइट हार्टेड एनर्जी रहेगी, फ्रेंडशिप रहेगी, पैशन बेस्ड एनर्जी रहेगी, लेकिन यहाँ पर कुछ सीरियस नहीं होगा। I feel कि ये एग्रीमेंट इशारों में या तो हो चुका था या लिटरली एक दूसरे को शुरुआत में ही इन्होंने कह दिया था कि हमारा ऐसे चलेगा, कुछ सीरियस नहीं होगा यहाँ पर। तो I feel के third party के साथ उनके जो मामलात हैं वो थोड़े से ख़राब होना शुरू हो गए हैं, चीज़ें क्विकली चेंज हो रही हैं। Let's see कि वो आपके लिए क्या फ़ील करते हैं। We have death, तो मे बी आपके साथ इनका टोटली ब्रेकअप हो गया, कनेक्शन ख़त्म हो गया है। We have the moon, आप लोगों की बातचीत नहीं चल रही है। Wow, we have ten of pentacles. तो I feel कि आपके साथ उन्होंने लॉन्ग टर्म पोटेंशियल देखी है। Then we have nine of swords और डिप्रेशन है आपको लेकर बहुत ज़्यादा। And then five of cups, yes, आपको लेकर बहुत ज़्यादा रिग्रेट नज़र आ रहा है। आपको ऐसा लग रहा है मुझे कि आपको वो बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा डिप्रेस्ड नज़र आ रहे हैं। एंड I feel कि ये इतनी इंटेंस एनर्जी आपके साथ वो फील करते हैं और इस वजह से भी वो इस third party से दूर होने के बारे में सोच रहे हैं, क्योंकि ये third party उन्होंने सोचा ज़रूर था कि उन्हें फुलफ़िल करेगी और बहुत ज़्यादा ये खुश रहेंगे, बट ऐसा हो नहीं सका, क्योंकि जब वो आपकी तरफ सोचते हैं तो उन्हें बहुत ज़्यादा depress, sorry I can't speak today, जब वो आपके बारे में सोचते हैं तो उन्हें काफ़ी ज़्यादा डिप्रेशन होने लग जाता है और बहुत ज़्यादा रिग्रेट है यहाँ पर। आपके पर्सन आई फील के ट्रांसफॉर्म होना चाहते हैं, चेंज हो रहे हैं, क्योंकि बहुत इमेच्योर एनर्जी थी ये सारी। एंड I feel कि यहाँ पर कार्मिक लेसन्स हैं, ये कार्मिक लेसन है जो कि वो ले रहे हैं इस वक्त। जब ये third party ख़त्म होगी, जब वो अपना कारमा क्लियर करेंगे तो I feel कि उनकी ट्रांसफॉर्मेशन होगी। वो बहुत ज़्यादा सैड हैं, बहुत ज़्यादा इमोशंस हैं यहाँ पर आपके लिए, बहुत डीप एनर्जी है with the high priestess. I feel वो आपको भी द हाई प्रीस्टेस के तौर पे देखते हैं कि आप एक बहुत स्टेबल, बहुत कीन ऑब्जर्वर हैं, इंटेलेक्चुअल हैं, आपकी इंटुइशन बहुत तेज़ है और आप बहुत पेशेंट और बैलेंस्ड इंसान हैं। एंड they feel कि उन्हें आप जैसा विजडम वाला इंसान अपनी ज़िंदगी में चाहिए, क्योंकि I feel कि उन्होंने कंपैरिजन किया है आपका और third party का। और third party की एनर्जी अगर आप देखें तो बहुत ही सरफेस पे है, ये डीप एनर्जी नहीं है, ये बहुत सरफेस वाली एनर्जी है। और जब हम यहाँ देखते हैं तो बहुत डीप है, बहुत गहराई है इस तरफ। इस तरफ ट्रांसफॉर्मेशन है, स्पिरिचुअलिटी है, लॉन्ग टर्म पोटेंशियल है, और इस तरफ सिर्फ फ़न है और ड्रिवन एनर्जी है बहुत ज़्यादा। और ये बहुत शॉर्ट टर्म की एनर्जी है जो हमें यहाँ पर नज़र आ रही है। और इसी की वजह से यहाँ पर कन्फ्लिक्ट्स पैदा हो गए हैं, यहाँ पर डिसएग्रीमेंट्स हो रहे हैं, यहाँ पर फाइट्स होना शुरू हो गई हैं। अगर अभी ये शुरू नहीं हुआ है तो I feel के थोड़े ही समय में ये सब यहाँ पर शुरू हो जाएगा, क्योंकि आपके पर्सन आपको बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं। They are missing कि जो आपके साथ उनका कनेक्शन था और जो आपके साथ उन्होंने एक्सपीरियंस किया वो यहाँ पर उन्हें एक्सपीरियंस नहीं हो रहा। जो स्टेबिलिटी, जो हैप्पीनेस, जो वार्मथ उन्होंने आपके साथ फील की, जो connection, deep connection soul level पर with the moon, the high priestess उन्होंने आपके साथ फील किया, वो उन्हें यहाँ पर नहीं मिल रहा, क्योंकि यहाँ पे बहुत स्टेबिलिटी थी। ये जो चीज़ है ये आनी जानी चीज़ है, ये ज़िंदगी में आती जाती रहती है। इस तरह की, इस तरह के कनेक्शंस, इस तरह की एनर्जी आप आए रोज़ फील कर सकते हैं, you know. आपके पर्सन को ये बात रियलाइज़ हो रही है, जबकि ये जो कनेक्शन है ये हर इंसान के साथ नहीं बन सकता है। तो कार्ड्स आप लोगों के सामने हैं, ये बिल्कुल भी विशफुल थिंकिंग नहीं है। एंड अगेन मैं आप लोगों से ये कहूँगी कि एनर्जीज़ चेंज होती रहती हैं। आप लोग दुआ किया करें, आप लोग पॉजिटिव रहा करें, तो आपके लिए मिरेकल्स ज़रूर होंगे अगर आप बिलीव करेंगे मिरेकल्स पर। तो I feel कि यहाँ पर इन कार्ड्स में मुझे यही नज़र आ रहा है कि जो आपके पर्सन हैं वो आपको इंटेंसली फील कर रहे हैं, आ, वो आपको मिस करना शुरू हो गए हैं। और ये टोटली आप पर होगा कि अगर ये आपकी तरफ आएंगे तो आपने इनको एक्सेप्ट करना है या नहीं करना है। ऑब्वियसली मैं तो आपको इनकरेज नहीं करूँगी कि अगर एक इंसान आपको छोड़कर एक दफ़ा किसी और के लिए चला गया तो इस बात की क्या गारंटी है कि वो दोबारा भी आपको छोड़कर किसी और के पास चला जाए। You know what I am saying. But still अगर आप इनके साथ रहना चाहते हैं, it's totally up to you. ये आप लोगों की ज़िंदगी है।
तो लेट्स सी कि वो आपके लिए मज़ीद क्या महसूस करते हैं। कुछ ऑरिकल्स देखते हैं आपके लिए। Okay, we have past life relationship. तो यस, मैंने आपसे कहा uh, कि आप लोगों के दरमियान एक बहुत डीप कनेक्शन है with the moon, the high priestess. बहुत मेजर ट्रांसफॉर्मेशन आप लोगों के दरमियान होने वाली है, रीबर्थ है यहाँ पर। um, आप दोनों का कनेक्शन बहुत डीप है और ये आपके एक्स हैं आई फील, और अगर एक्स नहीं है देन आई फील कि आप लोग पास्ट लाइफ्स में एक साथ थे, आप लोगों की हिस्ट्री है। अगर आप बिलीव करते हैं पास्ट लाइफ्स पर तो आई फील कि आप दोनों पहले भी एक साथ थे और इस लाइफ टाइम में भी आप लोगों का एक साथ एक्सपीरियंस होगा। तीन कार्ड्स आ गए। We have this could be the one. Yes, उन्हें ये रियलाइज़ हो रहा है कि you are the one, you are the only one for them. ये उनके लिए नहीं है, उन्हें रियलाइज़ हो रहा है कि यही था उनका, और इसीलिए बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में जा रहे हैं, बहुत ज़्यादा रिग्रेट है यहाँ पर, बहुत ज़्यादा पेन है। Next we have keep an open mind, yes, and healing family issues. तो अगर आपके पर्सन की शादी हुई हुई है, एक बहुत स्पेसिफिक मैसेज आ रहा है third party के साथ, अब तो इसमें बहुत ज़्यादा फाइट्स मुझे नज़र आ रही हैं। आई फील कि वो इसको भी हील करना चाहते हैं और आपके लिए भी बेस्ट विशेस चाहते हैं। uh, ऐसे सिनारियो में वो इस third party को भी नहीं छोड़ सकते हैं एंड आई फील कि वो आपको अपना भी नहीं सकते हैं। ये एक स्पेसिफिक मैसेज था, आप लोगों ने वैसे लेना है जैसे आपसे रेजोनेट करें। और अगर ये आपकी वाइफ हैं या अगर ये आपके हस्बैंड हैं तो श्योरली ये आपकी ज़िंदगी में वापस आ रहे हैं। बस इन्हें हील करना है, अपना कर्मा फेस करना है। इस third party के थ्रू आपके पर्सन को कोई मेजर लेसन मिलेगा और उसके बाद वो ट्रांसफॉर्म होंगे, लेसन लेंगे और आपकी तरफ आएंगे। और ये टोटली आप पर होगा कि आपने इन्हें अपनी ज़िंदगी में दोबारा चांस देना है या नहीं देना है। व्हाट मोर स्पिरिट, मेरे व्यूअर के लिए वो क्या फील कर रहे हैं मेरे व्यूअर के लिए। Okay, fork in the road. तो यस, बहुत आई फील कि आपके पर्सन बहुत ज़्यादा कंफ्यूज्ड हैं, उन्हें समझ नहीं आ रहा कि उन्होंने क्या डिसीजन लेना है, किस तरफ जाना है। थोड़ी सी कंफ्यूजन है यहाँ पर, लेकिन कंफ्यूजन सिर्फ इसलिए पैदा हो रही है क्योंकि वो कम्प्लीटली हैप्पी नहीं है। अगर वो इस third party के साथ कम्प्लीटली हैप्पी होते तो वो सीधा उनकी ही तरफ जाते और ये कन्फ्यूजन कभी भी ना आती अगर वो क्लियर होते। और जब मैंने ये कहा तो 11:11 हो रहे थे वीडियो में। तो I feel कि आपके पर्सन को यहाँ पर ज़रूरत महसूस हो रही है कि वो रिकन्सिडर करें, वो दोबारा से सोचने पर मजबूर हो गए हैं। कीप एन ओपन माइंड का कार्ड भी आया, वो दोबारा से सोचने पर मजबूर हो गए हैं कि क्या ये डिसीजन उनका ठीक है या नहीं है। एंड I feel कि they are realising कि you are the only one, you know each other before, आप सोलमेट्स हैं, वो ट्रांसफॉर्म हो रहे हैं, उन्हें एंग्जाइटी हो रही है, उन्हें समझ नहीं आ रहा कि ये एंग्जाइटी उन्हें कहाँ से क्यों शुरू हो गई है। तो I feel कि वो आपकी एनर्जी को बहुत ज़्यादा फील कर रहे हैं और जब उन्होंने कंपैरिजन किया ख़ास तौर पर तो उन्हें रियलाइज़ हो रहा है बड़ा डीपली कि देयर इज़ समथिंग रॉन्ग और उन्हें एक वाइज डिसीजन लेना होगा, उन्हें इस सिचुएशन में से निकलना होगा क्योंकि ये लॉन्ग टर्म नहीं है। स्पिरिट और क्या सोच रहे हैं वो मेरे व्यूअर के बारे में? ओके, यहाँ पर ये दो कार्ड्स आ गए। We have flexible and soulmates. Wow, तो यहाँ पर बहुत सी कंफर्मेशन आ गई है कि ये आपके सोलमेट हैं। We have flexible, तो I feel with the flexible fork in the road and soulmates, आपके पर्सन ने आपको चूज़ करना है। मुझे डेफिनेटली इस रीडिंग में यही नज़र आ रहा है कि ये इंसान आपको चूज़ करेंगे। आ, वो अपने सोचने के तरीके को चेंज कर रहे हैं। With the flexible card I feel के वो चेंज हो रहे हैं, वो अपने डिसीजन को चेंज करना चाहते हैं, वो इसमें नहीं जाना चाहते हैं, वो इस third party में से निकलना चाहते हैं। With the flexible I feel totally यहाँ पर मुझे ये नज़र आ रहा है। वन लास्ट कार्ड स्पिरिट, मेरे व्यूअर के लिए वो क्या फील करते हैं? Okay, we have milk and honey. Wow, बहुत खूबसूरत कार्ड है। I feel के जो ब्लिस, जो हैप्पीनेस, जो कनेक्शन आपके साथ उन्होंने फील किया बहुत सिग्निफिकेंट है, बहुत डिफरेंट है। एंड फिर मैं वही कहूँगी कि you are the only one for them. उन्हें रियलाइज़ हो रहा है और वो इसलिए भी हो रहा है क्योंकि आपकी एनर्जी मुझे बहुत मैच्योर नज़र आ रही है। एंड I feel कि आप अपने पर्सन को गाइड भी करते थे, आप उनके लिए बहुत ज़्यादा हीलिंग थे, आपकी एनर्जी उनके लिए बहुत अच्छी थी, आप उन्हें बहुत ज़्यादा ग्रो कर रहे थे, आप उन्हें बहुत ज़्यादा मोटिवेट भी कर रहे थे, आप उन्हें बहुत ज़्यादा समझाते थे। एंड I feel कि आप उनके ट्रू फ्रेंड रहे हैं, जो कि आप लोगों के कनेक्शन को और भी ज़्यादा मजबूत बनाता है। और इसीलिए वो बहुत ज़्यादा आपको मिस कर रहे हैं क्योंकि आपने, आप बहुत जेन्युइन फ्रेंड के तौर पर उनके साथ रहे हैं हमेशा। सिर्फ लवर्स तक ये रिश्ता आप लोगों का महदूद नहीं था, काफ़ी डीप था आप लोगों का कनेक्शन। एंड I feel कि वो आपसे वाकई ही बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं और इससे ज़्यादा टेन ऑफ पेंटिकल्स से ज़्यादा क्या हो सकता है। इमोशंस बहुत हैं उनके दिल में आपके लिए और ten of pentacles complete family है, कंप्लीट ब्लेस है और मुझे लगता है कि इसके आगे मुझे कुछ और कहने की ज़रूरत नहीं है। एंड I feel कि ये third party टेम्प्रेरी है और ये बहुत जल्दी ख़त्म होने वाली है, कुछ भी सीरियस नहीं है यहाँ पर। लेट्स सी आप लोगों के लिए क्या गाइडेंस आ रही है। स्पिरिट हमें डिवाइनली गाइड कीजिएगा। Okay, we have comfort. I am with you in your time of need, helping your heart to heal. तो आपके जो एंजल्स हैं वो आपकी हेल्प कर रहे हैं आपके दिल को हील करने के लिए। I feel कि आपको हीलिंग की ज़रूरत है और आप अपने पर्सन को हील कर सकते हैं क्योंकि अब उन्हें भी हीलिंग की ज़रूरत पड़ने वाली है, क्योंकि third party के साथ उनके एक्सपीरियंसेस कुछ ख़राब होने वाले हैं और उसके बाद आई फील के उनका कंफर्ट ख़राब होगा, वो अपने कंफर्ट जोन से बाहर आएंगे। एंड I feel के वो बहुत अनकंफर्टेबल होंगे ऑब्वियसली जब कंफर्ट जोन से बाहर आएंगे, उन्हें हीलिंग की ज़रूरत होगी। uh, तो आपको रेडी रहना है, अगर आप इनको हील करना चाहते हैं तो आपको ख़ुद को भी हील करना है और उसके बाद इनको हील करने के लिए तैयार रहना है। But I will never ever recommend कि आप इनके लिए ज़िंदगी भर इंतज़ार करें। हाँ, मैं ये ज़रूर कहूँगी कि आप लोग अपने आप को हील करें, अपने हार्ट चाक्रा पर काम करें, अपनी ज़िंदगी पर फोकस फोकस करें, अपने गोल्स और ड्रीम्स के पीछे आप लोग जाएं और सारी उम्र इनका इंतज़ार आपने नहीं करना है। मीनवाइल अगर ये आते हैं तो टोटली आप पर होगा कि आपने इन्हें अपनी ज़िंदगी में रखना है या नहीं, बट कॉन्शियसली आपने ये एफर्ट नहीं करनी है कि आपने इन्हें अपनी ज़िंदगी में लाना है। Let them do their work, ये उनकी जर्नी है, उनका कार्मा है और उन्होंने फेस करना है। आपने ख़ुद को हील करना है और आगे बढ़ते चले जाना है, आपने रुकना नहीं है। और जब मैंने ये कहा तो सिक्सटीन सिक्सटीन हो रहे थे वीडियो में, किसी के लिए सिग्निफिकेंट हो सकता है। वन मोर मैसेज स्पिरिट, मेरे व्यूअर के लिए एक और मैसेज। ओके, और ये बहुत खूबसूरत मैसेज आया स्पिरिट की तरफ से जाते जाते। We have overcoming difficulties. The worst is now behind you and you are surmounting any previous challenges. तो yes, जो मुश्किलात, जो चैलेंजेस आपने देखने थे, I think आपने बहुत चैलेंजेस फेस कर लिए, क्योंकि डेथ से डेथ से ज़्यादा कुछ और आपके लिए चैलेंजिंग हो नहीं सकता है, क्योंकि ये कंप्लीट एंडिंग है। बिल्कुल जैसे ऐश ऐश बन जाती है कोई चीज़ और फिर राइज करता है इंसान लाइक अ फीनिक्स। तो आई फील कि आप लोगों ने अल्टीमेट पेन बर्दाश्त की, आपने विजडम गेन की, आपने लर्न किया, आपने लेसन लिया, अब आपने हील करना है। और जब मैंने ये कहा तो सेवनटीन सेवनटीन हो रहे थे, तो आपके लिए ये मैसेज आया है कि आपको कंफर्ट दिया जाएगा, आपको हील किया जाएगा आपके एंजल्स की तरफ से, और आने वाला वक्त आपके लिए बहुत आसान होगा, क्योंकि जो डिफ़िकल्टीज़ थी, जो चैलेंजेस थे, वो आपने गुजार दिए हैं और आप बड़ी विजडम के साथ उन चैलेंजेस में से निकले हैं और उससे ज़्यादा बढ़कर अब कोई चैलेंज आने वाला नहीं है। तो आप लोगों ने ख़ुद को रिलैक्स रखना है, बहुत ज़्यादा परेशान नहीं होना है। आपके पर्सन का ये कारमा है और ये उन्होंने फेस करना है। तो ये आप लोगों की रीडिंग थी आज। कुछ भी आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा, आप लोगों को पसंद आया, मुझे आपने ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताना है। अगर आप नए थे मेरे चैनल पर, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जाते जाते मेरी हमेशा आप लोगों के लिए दुआ होती है कि जो भी आप अपनी ज़िंदगी में मैनिफेस्ट करना चाह रहे हैं, न्यू लव, ट्रू लव, आपकी ज़िंदगी में ज़रूर मैनिफेस्ट हो और ज़रूर होगा, क्योंकि you are worthy of love and you are lovable. अपने आप को ये ज़रूर बताया करें। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। I will see you in my next video. Till then, love you lots, bye bye.